नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका यूपी टीटी की 1340 आपत्तियों को खारिज कर दिया गया है। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा UP TET 2019 में पूछे गए सवालों पर 2374 अभ्यर्थियों ने आपत्ति दर्ज कराया था। आपत्ति दर्ज कराने की अंतिम तारीख 17 जनवरी के मध्यरात तक अभ्यर्थियों ने अलग अलग प्रश्नों के जवाब पर अपनी असहमति जताई। इसमें एक हज़ार चौंतीस सशुल्क व एक हज़ार तीन सौ चालीस बिना शुल्क जमा किए गए थे और शुल्क न जमा होने पर 1340 आपत्तियां पहले खारिज कर दी, इन पर संज्ञान नहीं लिया जाएगा। शासनादेश में स्पष्ट एकदम प्रावधान किया गया था। अब जो उत्तर कुंजी होगी वो जारी किया जाएगा इकतीस जनवरी को, जो कि संशोधित उत्तर कुंजी रहेगा और फाइनल इस यही फाइनल भी रहेगा और सात फरवरी को रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। यानी कि अब जो फाइनल उत्तर संशोधित कुंजी आएगा वो इकतीस जनवरी को आएगा। आइए देखते हैं जो UP TET प्राइमरी और जूनियर में कौन कौन से क्वेश्चन पे विवाद है, जो साक्ष्य सहित हम आपको दिखा रहे हैं। जैसा कि जूनियर टेट का ये सेट है जिसमें क्वेश्चन है कि तत्सम और तद्भव का कौन सा युग्म सही है। तो ये देखिए क्वेश्चन, तद्भव और तत्सम का कौन सा युग्म सही है। तो आंसर की जो आयोग ने जारी किया था उसमें कुछ ही और को को माना है जो कि सही भी है, लेकिन इसके साथ एक और भी ऑप्शन सही हो रहा है, कथित और कैथा। आइए साक्ष्य देखते हैं। ये है नालंदा सामान्य हिंदी जो कि डॉक्टर पृथ्वीनाथ पांडे सर का लिखा हुआ है। इसमें देखिए स्पष्ट बताया गया है कैथा कपित। इसमें ही नहीं कई बुकें मानक हैं, सब में यही बताया गया है। वासुनंदन जी में भी यही बताया गया है। तो यहाँ पे देखिए तय है कि एक नंबर तो बढ़ना ही बढ़ना है, यानी कि जो एक या दो नंबर से फेल होंगे वो अभ्यर्थी अब काफ़ी करीब हो जाएंगे। और इसी प्रकार से हिंदी में ही एक और क्वेश्चन है जो कि उसका साथ नहीं मिला इसलिए हम नहीं बता पा रहे हैं। तो वो दो क्वेश्चन जिनका रुक रहा होगा वो तो ज़रूर निकल जाएगा। एक क्वेश्चन समाज और उसमें मनोविज्ञान में, एक इसमें है। तो इस प्रकार से जिनका दो या तीन नंबर से पिछड़ेगा वो जूनियर में पास हो जाएंगे। ये है प्राइमरी टेट जिसमें डॉक्टर पृथ्वीनाथ पांडे जी ने काफ़ी खामियां पकड़ी थी और एक क्वेश्चन को तो उन्होंने पूरी तरह से गलत ही कर दिया था। आइए देखते हैं उस क्वेश्चन को। जैसा कि ये क्वेश्चन बनाया गया था कि निम्नलिखित में कौन सा शब्द पुल्लिंग है, तो आयोग ने संतान को पुल्लिंग माना था, लेकिन इसमें सभी चारों ऑप्शन ही डॉक्टर पृथ्वीनाथ पांडे जी ने बताया कि स्त्रीलिंग है। कढ़ी, चील, संतान और सरसों सभी स्त्रीलिंग है। आइए देखते हैं उन्होंने जो साक्ष्य दिया था। तो इन्होंने बताया देखिए कि प्रश्न जो है सी वाले में मान लीजिए जो भी होगा सेट का तिरपनवा प्रश्न बताया कि उसके सभी विकल्प एक सिरे से भ्रामक और अशुद्धियाँ तथा आपत्तिजनक है। इसके अंतर्गत संतान, कढ़ी, चील तथा सरसों में कौन सा शब्द पुल्लिंग पूछा गया था, जबकि प्रचलित अर्थों में ये शब्द सब स्त्री लिंग है। देखिए इसमें स्पष्ट बताया गया है सभी शब्द स्त्री लिंग है, डॉक्टर पृथ्वीराज पांडे जी सर के अनुसार। देखिए इनका पूरा दैनिक जागरण में पूरा लेख ही निकला हुआ था, जिसमें हिंदी के प्रश्न पत्र में जो खामियां पकड़ी थी डॉक्टर पृथ्वीनाथ पांडे सर ने, यहाँ पे देखिए, और नीचे आकर के उन्होंने पूरा बताया भी था यहाँ पे कि चील, कड़ी, संतान, सरसों ये सभी क्या है, अशुद्ध थे। तो ये क्वेश्चन तो एकदम कॉमन होना तय है, क्योंकि आपत्ति ज़्यादातर इसी पे पड़ा है। एक क्वेश्चन आया था मिलान करने के लिए, जिसमें कोई भी मिलान नहीं कंप्लीट हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे एक जो 1910 दिया है वहाँ 1936 रहना चाहिए था। हिंदी साहित्य सम्मेलन, काशी नागरी प्राचार्य सभा, राष्ट्रभाषा प्रचार समिति। जैसा कि देखिए यहाँ बताया भी गया है, व्याख्या में क्या बताया गया है कि राष्ट्रभाषा प्रचार समिति वर्धा 1918 में नहीं हुई, जबकि पीएनपी की उत्तर पुस्तिका में 1918 दिया गया है, जो कि गलत है। राष्ट्रभाषा प्रचार समिति वर्धा की स्थापना 1936 में होता है। पीएनपी द्वारा विकल्प चार को सही उत्तर माना गया है, लेकिन इसमें कोई विकल्प उपयुक्त नहीं है। घटना चक्र द्वारा साक्ष्य प्रस्तुत किया गया है, जो कि वेबसाइट के लिंक पे ही है। तो एक क्वेश्चन भी कॉमन होगा। और जो पृथ्वी नाथ पांडे सर ने बताया, देखिए यहाँ भी कढ़ी चील वाले में जो व्याख्या है यहाँ पर लिया गया है वो है घटना चक्र वाला। बताया गया है कि ऊपर के प्रश्न चील, कढ़ी, सरसों स्त्रीलिंग है, यहाँ संतान सब स्त्रीलिंग एवं पुल्लिंग दोनों हैं, अतः इस प्रश्न का कोई भी विकल्प सही नहीं है। घटना चक्र साक्ष्य प्रस्तुत है, जिसमें हिंदी शब्दकोश हरदेव बाहरी सर का है। पेज संख्या देखिए हरदेव बाहरी सर का सात सौ अट्ठासी पर संतान को स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों माना गया था। घटना चक्र के हिसाब से यही सही है और यानी कि इसमें कोई भी विकल्प नहीं सही है। और फिर पर्यावरण में जो क्वेश्चन आपत्ति में गया है कि निम्नलिखित में किस प्रदेश में रेनडियर पाए जाते हैं, देखिए यहाँ पे बताया गया रेनडियर जो है माना गया पीएनपी द्वारा टुंड्रा प्रदेश में, लेकिन इसमें तीन और चार दोनों हो रहे हैं। और साक्ष्य देखिए क्या है, घटना चक्र का उत्तर इस प्रश्न पत्र का उत्तर में है कि टाइगा और टुंड्रा दोनों प्रदेश सही है, रेनडियर दोनों ही प्रदेशों में पाए जाते हैं। घटना चक्र का प्रस्तुत साक्ष्य पृथ्वी और हमारा जीवन कक्षा सात का जो सेक्रेट है संस्कृत 2019-20 में पेज नंबर बहत्तर और तिहत्तर पर अंकित है। तो यानी कि रेनडियर वाला भी क्वेश्चन दो क्वेश्चन माने जाएंगे। और भारत में थारू जनजाति कहाँ निवास करता है, देखिए प्राइमरी के भी क्वेश्चन, तो इसमें बताया गया है कि थारू जनजाति जो कोई माना गया है उत्तर प्रदेश तराई में, लेकिन यहाँ पे देखिए उत्तराखंड भी है, तो अगर जिन्होंने उत्तराखंड सही किया होगा उनको अभी ऑप्शन सही होगा। जैसा कि Statistical profile of schedule tribe in India 2013 के आधार पर जनगणना 2011 में प्रदेश आंकड़ों के अनुसार भारत में थारू जनजाति उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार राज्य में निवास करती है। बिहार में थारू जनजाति कुल संख्या एक लाख उनसठ हज़ार नौ सौ उनतालीस है। उत्तर प्रदेश में एक लाख पाँच हज़ार दो सौ इक्यानवे, जबकि उत्तराखंड में थारू जनजाति की कुल संख्या इक्यानवे हज़ार तीन सौ बयालीस है। अतः विकल्प एक दो दोनों सही होगा। और यहाँ देखिए पेपर में दैनिक जागरण का जो निकला है न्यूज, उसमें बताया गया है कि यूपीटीटी में दस सवालों को लेकर तिरासी शिकायतें हैं, जिसमें एक क्वेश्चन पे तो ज़बरदस्त आपत्ति हुआ है संस्कृत की। संस्कृत भाषा का एक सवाल पे है आपत्ति, जो बताया गया कि प्राथमिक स्तर में संस्कृत भाषा के एक प्रश्न में आसीन शब्द है जिसका लिंग पूछा गया है। परीक्षा नियामक ओर से इस सवाल का उत्तर पुल्लिंग माना गया है, जबकि परीक्षार्थियों का दावा का उत्तर है इसका स्त्रीलिंग पुल्लिंग दोनों होगा। परीक्षार्थियों ने अपने प्रमाण के रूप में डॉक्टर बाबूराम सक्सेना, जो कि मानक पुस्तक है, की व्याकरण प्रवेशिका का उल्लेख किया गया है। यानी इस क्वेश्चन पर भी अगर आपने किया होगा तो ये क्वेश्चन भी कॉमन होगा। और दैनिक जागरण में जो बताया गया कि यूपीटीटी के चौंसठ सवालों पे, कितने चौंसठ सवालों पर आपत्ति है, लेकिन इतने सवाल तो नहीं होंगे। और 915 जिसमें प्राथमिक पे है वो, और जूनियर में उच्च प्राथमिक जूनियर में बहुत कम आपत्ति है, सिर्फ 119 है। तो इसका मतलब ज़्यादा क्वेश्चन इसमें आपत्ति लायक नहीं थे, इसीलिए कम क्वेश्चन पे आपत्ति किए गए हैं। और बिना शुल्क वाले प्रश्नों को तो जो शुल्क बिना दिए थे उससे आपत्ति को हटा दिया गया है, तो बता ही दिया गया है। तो ये थे एकदम मानक जो कि करीब करीब एकदम सत्यता पे आधारित प्रश्न थे, जो कि बढ़ना तय है। लेकिन जो सही है वो दस सवालों को देखिए, यूपीटीटी दस सवालों पर साढ़े तीन सौ से अधिक आपत्तियां आई थी। दस सवाल तो प्रबल रूप से एकदम आपत्ति के घेरे में है आयोग की। तो फ्रेंड ये था जूनियर और प्राइमरी के क्वेश्चन जिन पर आपत्ति के बाद आपको करीब करीब तय नंबर मिलने तय हैं, जो 80 होंगे या फिर जो 79 होंगे वो पास हो जाएंगे प्राइमरी में, और जिनका एक दो नंबर से अगर जूनियर रुकेगा वो भी पास हो जाएंगे। तो ये था आज का वीडियो जो कि आधारित था हमारे मानक प्रश्नों पर, जिसमें आपको साक्ष्य सहित बताए गए थे सभी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आए आर के स्टडी की तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड, ताकि आपको बेस्ट न्यूज और क्वेश्चन कलेक्शन जो कि प्रीवियस पेपर का होता है सब मिलते रहें। और अगर आपको पसंद आए तो आर के स्टडी को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।